दोस्तों, मेरा नाम शाहनवाज है और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं top 10 residential air condition brand for 2021। अब जो रिपोर्ट मैं आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ वो जी एफ के कंपनी की रिपोर्ट है। जी एफ के जर्मन की लार्जेस्ट मार्केट रिसर्च इंस्टीट्यूट है और ये दुनिया की चौथी लार्जेस्ट मार्केट रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है। ये कंपनी फाउंड हुई थी 1934 में और इस ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट कंज्यूमर ड्यूरेबल इंडस्ट्री के अंदर बहुत सारी कंपनी फॉलो करती है। इंडियन मार्केट में सालाना सारे ब्रांड्स मिलाकर के तकरीबन 45 लाख से 50 लाख के आसपास एसी बिकते हैं। लेकिन 2020 में कोविड नाइन्टीन और लॉकडाउन की वजह से जनवरी 2020 से लेकर दिसंबर 2020 तक सारे ब्रांड्स मिलाकर के सिर्फ 30 लाख से 35 लाख के आसपास एसी ही बिके। जो डेटा मैं आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ वो 100% करेक्ट है, लेकिन बहुत सारे रिटेलर्स, डिस्ट्रीब्यूटर्स और ऑनलाइन फर्म ऐसे होते हैं जो अपना डेटा किसी भी थर्ड पार्टी के साथ में शेयर नहीं करते हैं, तो इस वजह से इस रिपोर्ट के अंदर थोड़ा सा अप डाउन भी हो सकता है। इंडियन मार्केट के अंदर बहुत सारे ऐसे ब्रांड्स हैं जिनकी कूलिंग का कोई भी मुकाबला नहीं है, जैसे कि मित्सुबिशी और Ogeneral. जिन्होंने इन ब्रांड के एसी को यूज़ किया है उन्हें कोई भी दूसरा ब्रांड समझ में नहीं आता है। ये दोनों ब्रांड अनमैच कूलिंग परफॉर्मेंस देते हैं, लेकिन ये थोड़े से प्रीमियम कैटेगरी के प्रोडक्ट है। इनके प्रोडक्ट का प्राइसिंग थोड़ा सा ज़्यादा होता है और बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो प्राइसिंग की वजह से इन ब्रांड को परचेस नहीं करते हैं, तो इस वजह से ये ब्रांड टॉप 10 की लिस्ट में नहीं आते हैं। लेकिन इन ब्रांड के जैसी कूलिंग आपको किसी भी दूसरे ब्रांड में नहीं मिल पाती है। तो जो डेटा मैं आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ वो जनवरी 2020 से लेकर दिसंबर 2020 तक के सेल के ऊपर आधारित है। तो वीडियो के एंड तक की पूरा देखना। अगर आपको वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगती है तो ही आप इसे लाइक करें, शेयर करें, जो भी आपका क्वेश्चन होगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चलिए फिर फटाफट से आज की वीडियो को भी शुरू करते हैं। तो नंबर 10 पे जो ब्रांड है उस ब्रांड का नाम है कैरियर। कैरियर एक अमेरिकन ब्रांड है यूएसए का, जो कि लॉन्च हुआ था सन 1902 में और कैरियर कंपनी के पास तकरीबन 119 सालों का एक्सपीरियंस है। कैरियर वो कंपनी है जिसने एयर कंडीशन का इन्वेंशन किया था और जनवरी 2020 से लेकर दिसंबर 2020 तक कैरियर कंपनी का इंडियन मार्केट में तकरीबन 3.4% का मार्केट शेयर था। नंबर 9 पे जो ब्रांड है उस ब्रांड का नाम है गोदरेज। गोदरेज एक इंडियन ब्रांड है जो कि लॉन्च हुआ था 1897 में। गोदरेज कंपनी के पास तकरीबन 124 सालों का एक्सपीरियंस है और जनवरी 2020 से लेकर दिसंबर 2020 तक गोदरेज कंपनी का इंडियन मार्केट में तकरीबन 4.4% का मार्केट शेयर था। नंबर 8 पे जो ब्रांड अवेलेबल है उस ब्रांड का नाम है पैनासोनिक। पैनासोनिक एक जापानीज ब्रांड है जो कि लॉन्च हुआ था सन 1918 में। पैनासोनिक कंपनी के पास तकरीबन 103 सालों का एक्सपीरियंस है और जनवरी 2020 से लेकर दिसंबर 2020 तक पैनासोनिक कंपनी का इंडियन मार्केट में तकरीबन 4.5% का मार्केट शेयर था। नंबर 7 पे जो ब्रांड है उस ब्रांड का नाम है ब्लू स्टार। ब्लू स्टार एक इंडियन ब्रांड है जो कि लॉन्च हुआ था 1949 में और ब्लू स्टार कंपनी के पास तकरीबन 72 इयर्स का एक्सपीरियंस है और 2020 में ब्लू स्टार कंपनी का इंडियन मार्केट में तकरीबन 5.1% का मार्केट शेयर था। नंबर 6 पे जो ब्रांड है उस ब्रांड का नाम है सैमसंग। सैमसंग एक कोरियन ब्रांड है जो कि लॉन्च हुआ था 1938 में।
सैमसंग कंपनी के पास तकरीबन 83 इयर्स का एक्सपीरियंस है। पिछले साल ये कंपनी नंबर 10 की पोजीशन पे थी, क्योंकि पिछले साल इसका मार्केट शेयर था तकरीबन 3.5% का, लेकिन इस साल ये कंपनी नंबर 6 की पोजीशन पे है, क्योंकि 2020 में सैमसंग कंपनी का इंडियन मार्केट के अंदर तकरीबन 5.5% का मार्केट शेयर था। नंबर 5 पे जो ब्रांड है उस ब्रांड का नाम है Llyod. Llyod एक इंडियन ब्रांड है जो कि लॉन्च हुआ था 1954 में। Llyod कंपनी के पास तकरीबन 65 इयर्स का एक्सपीरियंस है और पिछले साल Llyod कंपनी का इंडियन मार्केट में तकरीबन 6.7% का मार्केट शेयर था। नंबर 4 पे जो ब्रांड अवेलेबल है उस ब्रांड का नाम है हिताची। हिताची एक जापानीज ब्रांड है जो कि लॉन्च हुआ था सन 1910 में। हिताची कंपनी के पास तकरीबन 111 सालों का एक्सपीरियंस है और पिछले साल हिताची कंपनी का इंडियन मार्केट में तकरीबन 8.3% का मार्केट शेयर था। नंबर 3 की पोजीशन पे जो ब्रांड है उस ब्रांड का नाम है डाइकिन। डाइकिन एक जापानीज ब्रांड है जो कि लॉन्च हुआ था सन 1924 में। डाइकिन कंपनी के पास तकरीबन 97 इयर्स का एक्सपीरियंस है। पिछले साल डाइकिन कंपनी नंबर 5 की पोजीशन पे थी, क्योंकि पिछले साल इनका मार्केट शेयर था तकरीबन 8.3% का, लेकिन इस साल डाइकिन कंपनी नंबर 3 की पोजीशन पे आ चुकी है, क्योंकि जनवरी 2020 से लेकर दिसंबर 2020 तक डाइकिन कंपनी का इंडियन मार्केट में तकरीबन 9.3% का मार्केट शेयर था। नंबर 2 की पोजीशन पे जो ब्रांड अवेलेबल है उस ब्रांड का नाम है LG। LG एक कोरियन ब्रांड है जो कि लॉन्च हुआ था 1947 में। LG कंपनी के पास तकरीबन 74 इयर्स का एक्सपीरियंस है और पिछले साल जनवरी 2020 से लेकर दिसंबर 2020 तक का LG कंपनी का इंडियन मार्केट में तकरीबन 13.9% का मार्केट शेयर था। नंबर 1 की पोजीशन पे जो ब्रांड है उस ब्रांड का नाम है वोल्टास। ये एक ऐसा ब्रांड है जिस ब्रांड ने चाइनीज और जापानीज ब्रांड को काफ़ी सालों से अपने से पीछे ही रखा है। वोल्टास एक इंडियन ब्रांड है, वोल्टास टाटा की कंपनी है और टाटा मतलब ट्रस्ट, भरोसा, यकीन। वोल्टास कंपनी लॉन्च हुई थी 1954 में और वोल्टास कंपनी के पास तकरीबन 65 इयर्स का एक्सपीरियंस है। जनवरी 2020 से लेकर दिसंबर 2020 तक वोल्टास कंपनी का इंडियन मार्केट में तकरीबन 26% का मार्केट शेयर था। यानी कि फॉर एग्जांपल अगर इंडियन मार्केट के अंदर सारे ब्रांड्स मिला करके 100 एसी बिकते हैं तो उन 100 एसी में से 26 एसी सिर्फ और सिर्फ वोल्टास के बिकते हैं। वोल्टास काफ़ी सालों से नंबर 1 की पोजीशन पे है। इसकी वजह है कि वोल्टास टाटा का ब्रांड है और वोल्टास के सारे एसी के ऊपर आपको 5 साल की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी आती है। 5 साल कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी के अलावा अगर इन्वर्टर एसी होगा तो उसके अंदर आपको 10 साल की वारंटी कंप्रेसर की भी आती है। इनके एसी के फीचर्स काफ़ी यूनिक होते हैं, कंप्लेंट रेशियो बहुत कम होता है और इनका सर्विस का ज़्यादा इशू भी नहीं होता। तो दोस्तों ये है कुछ list top 10 air condition brand की। अगर आपको ये वीडियो ज़रा से भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें, शेयर करें। जो भी आपका क्वेश्चन होगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ रहे।